I P L की मुंबई फ्रेंचाइजी में पिछले हफ्ते ही एक बड़ा बदलाव हुआ था। फ्रेंचाइजी ने अपनी टीम की कमान रोहित शर्मा की जगह हार्दिक पांड्या को दे दी। इसके बाद टी ट्वेंटी उन कयासों पर फिर से चर्चा पर आ गई है, जिसमें T twenty world cup दो हज़ार चौबीस में भी team india का कप्तान बदले जाने की संभावनाएं जताई जा रही थी। हालांकि रिपोर्ट्स की माने तो mumbai indians के फैसले का असर team india पर नहीं होने वाला और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए रोहित शर्मा ही भारत के कप्तान के तौर पर पहली पसंद रहेंगे। एक रिपोर्ट्स में कहा गया है कि बी सी सी आई सूत्र के हवाले से इस मामले पर स्थिति साफ की गई है। यहाँ सूत्र से पूछा गया कि क्या टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस में भी रोहित शर्मा की जगह हार्दिक पांड्या भारत के लिए कप्तान होंगे, तो उन्होंने साफ तौर पर ना कह दिया। उन्होंने कहा है कि वो यानी कि रोहित की जगह हार्दिक को कप्तान बनाना एक फ्रेंचाइजी का फैसला था और इससे team india के लिए होने वाले फैसलों पर कोई फर्क नहीं पड़ता। रोहित अभी तीनों फॉर्मेट में team india की कप्तान बने रहेंगे। अखबार ने पहले भी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस के कप्तान को लेकर एक खुलासा किया था। इसमें कहा गया था कि वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के बाद जब बी सी सी आई की रिव्यू मीटिंग होगी तो उसमें team india की भविष्य की योजनाओं पर बातचीत की जाएगी। इस दौरान रोहित शर्मा ने बी सी सी आई आधिकारिक से साफ-साफ पूछा था कि क्या बोर्ड उन्हें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस में देखता है। रोहित ने बोर्ड आधिकारिक से ये पूछा था कि अगर उन्हें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस की योजनाओं में गिना जा रहा है तो उन्हें अभी से इस बारे में बता दिया जाए। रोहित के इस सवाल पर head coach Rahul Dravid, selection committee और बोर्ड अधिकारियों ने हामी भरी थी। सभी में एकता से कहा था कि फिलहाल रोहित ही भारतीय टीम की तीनों फॉर्मेट में लीड करेंगे।